कोरोना संकट में जन प्रतिनिध्यों के सामने जनता के बीच रहने की बड़ी चुनौती है सोसल मीडिया का जबना है ऐसे में जहां तहां नेताजी के सवालों की बोचार करने वालों की भी कम ही नहीं रहती ऐसे में लोगडाउन के बढ़ते तारीक ने मजबूरन जन प्रतिनिध्यों को शेत्र में जाने के लिए मजबूर कर दिया है लेकिन दर्भंगा जिले से एक ऐसी खबर सामने आई है जो हैरान करने वाली है मामला दर्भंगा जिले के अली नगर विधान सवा छेत्र का है जहां एक वीडियो सोसल मीडिया पर तीजी से वाइरल हो रहा है वीडियो में राजद के हरे रंग के रंगे टैंकर पर बड़े बड़े अक्षरों में राजद विधायक अब्दुल बारिक सिद्धिकी के नाम के साथ नारा लिखा गया है सिद्धिकी ने ठाना है नोबल कोरोना कॉविड को हराना है वीडियो देखने से पता चलता है कि इस टेंकर को राज़त विधायक अब्दुल बारिक शिद्दकी ने अपने छेत्र में सेनाटाइजेशन के नाम पर लगाया है विधानसवा छेत्र को सेनाटाइज करने निकले विधायक जी के इस टेंकर को तैमूल ग्राम पंचायत के लोगों ने जब रोक कर जाच परताल की तो विधायक जी की पोल पट्टी खुल गई जब ड्राइवर से पूछा गया कि वो किस काम के लिए ये टेंकर लेकर निकला है तो ड्राइवर ने विधानसवा छेत्र में सेनाटाइजेशन की बात कही लेकिन टेंकर के टाइरो में कीचर लगा देख लोगों को शक हुआ तो टेंकर में सेनाटाइज के लिए इस्तमाल की जा रही गोल को बाल्टी से निकाला गया तो पता चला कि टेंक में पानी भरा हुआ है जिसका वीडियो लोगों ने बना लिया उसके बाद तो कुछी मिंटों में ये वीडियो सोसल मीडिया में वाइरल हो गया हालाकि इस वीडियो के वाइरल होने के बाद राजित विधायक अब्दुल बारिक सिद्धिकी ने कहा है कि यह मुझे बदनाम करने की विरोधियों की साजिश है वहीं अलिनगर के बिजपी नेता नवीन चौधरी ने इस मामले में सिद्धिकी को आरे हाथ लिया है नवीन जी जनता को मुर्क समस्ते हैं जनता जागरुक है वह सब समस्ती है बेरो रिपोर्ट देच डी नियूज